दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि जो हमारी एक एचपी की pani ki motor होती है उसका एक महीने का बिल कितना आएगा अगर आप चलाते हैं। तो देखिए, जो हमारी एक एचपी की जो हमारी pani ki motor होती है वह 746 वाट की होती है। वाट को किलोवाट में बदलने के लिए हमें 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि 1000 वाट बराबर 1 किलोवाट होता है। ठीक है, तो यहां पर हमने 1000 से डिवाइड कर दिया तो ये 3 जीरो से हट जाएंगे और यहां पर दशमलव लग जाएगा, तो इज इक्वल टू हो जाएगा 0.746 किलोवाट। ये हमारा हो जाएगा एक एचपी की pani ki motor. अगर हम किलोवाट में बदलेंगे तो इतना आ जाएगा। तो हमने इसको तो सबसे पहले हमने किलोवाट में बदल लिया। क्यों? क्योंकि हमारा जो फार्मूला होता है के डब्ल्यू एच, या इसी को हम यूनिट बोलते हैं, इसका जो फार्मूला होता है वो किलोवाट और गुणे आवर होता है। मतलब हमें किलोवाट की जरूरत है, ना कि वाट की जरूरत है। तो हमने यहां पर देखिए किलोवाट में हमने अपने वाट को किलोवाट में बदल लिया। तो अब देखिए हमारा कितना आया है, किलोवाट कितना आया है, 0.746, ये हमारा किलोवाट आया है। और हमारी जो पानी की मोटर है औसतन हम मान लेते हैं कि 4 घंटे के लिए हम चलाते हैं पर डे। तो अब 4 घंटे के लिए आपने जब इसे मल्टीप्लाई करेंगे 4 का, तो हमारा आ जाएगा 2.984 के डब्ल्यू एच। यह हो गया हमारा एक दिन का जो हमारा यूनिट कंजप्शन हो जाएगा। जो हमारी पानी की मोटर है वह एक दिन में इतना बिजली खपत करेगी, 2.984, लगभग 3 यूनिट के आसपास। ठीक है, अब जब हमारा एक दिन का मिल गया है, अब हम इसी से एक महीने का निकाल लेंगे। तो एक महीने में हमारे दिन कितने होते हैं, 30 दिन होते हैं एक मंथ में। एक महीने में हमारे 30 दिन होते हैं और एक दिन का कितना निकल के आया है, 2.984, ये इतना यूनिट निकल के आया है। अब हम इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा हमारा 89.52 के डब्ल्यू एच। ये हमारा 30 दिन का यूनिट निकल के आया है। मतलब हमारी जो एक एचपी की pani ki motor है वह एक महीने में इतना यूनिट का कंजप्शन करेगी। अब हमारा मेन टॉपिक क्या था कि हमारा बिजली का बिल कितना होगा। तो बिजली का बिल देखिए, अगर आप यूपी में हैं तो लगभग 7 रुपए पर यूनिट के लगभग औसतन आपको बिजली का बिल देना पड़ता है एक यूनिट का। तो हम सीधे 7 का इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक मंथ बिल तो 89.52 और मल्टीप्लाई बाई 7, 7 रुपया हमने लिख दिया। तो हम जब इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा हमारा छह सौ छब्बीस दशमलव छः चार रुपया। तो हमारा एक महीने का जो बिजली का बिल आएगा एक एचपी की मोटर अगर हम कितने घंटे चलाएंगे, चार घंटे चलाएंगे, तो हमारा छह सौ छब्बीस दशमलव छह चार रुपया बिजली का बिल आएगा। तो इसी तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। यदि आपकी मोटर कम चलती है तो आप यहां पर तीन लिख करके एक दिन का निकाल लीजिए और उसे में आप फिर आप तीस का मल्टीप्लाई करके टोटल आपकी यूनिट आ जाएगी और उसमें आप जितना रुपया आप जिस स्टेट में हो उस स्टेट में जितने रुपए का इलेक्ट्रिसिटी का एक यूनिट का बिल आता हो उसको आप कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं कि आपका एक महीने का बिजली का बिल कितना आएगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे उनको भी यह टॉपिक की जानकारी उनको मिल जाए, जिससे वो अपने घर के बिजली का बिल जो मोटर, pani ki motor का है वह निकाल पाएँ। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।